हेलो एवरीवन, आज के इस video me ham बात करेंगे कि CBSE का जो 2022-23 का syllabus आया आपका class 12th का, उसमें हम हिस्ट्री के syllabus को डिस्कस करेंगे। ठीक है, हम ये बात करेंगे कि कौन से chapter हैं जो कि delete हो गए हैं और एनुअल सिस्टम में अब हमारा जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो कैसा होगा। तो जो भी क्वेश्चन आपके दिमाग में होंगे इसको लेकर, वो यहाँ पे आपको सभी बातों का सॉल्यूशन मिल जाएगा। वीडियो को आपको ध्यान से देखना है। मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Eklavya Study Point, ये मेरा यूज़र नेम है। आपको कुछ पूछना हो तो आप मुझे इस यूज़र नेम पे सर्च करके आप मुझे वहाँ मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, एक बार समझते हैं अपने नए पैटर्न को। तो नए पैटर्न को समझने से पहले आप टेलीग्राम ग्रुप के बारे में ज़रूर जान लो। Class 12th E S P new group हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, इसमें जुड़ जाइए। इसमें क्या होगा, आपको syllabus की जो पीडीएफ है मैं यहाँ पे डायरेक्ट डाल दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। हालांकि सभी को syllabus आज की डेट में पता होगा, आज से एक महीने पहले भी हमने एक वीडियो बना के syllabus बता दिया था। लेकिन इस बार आपको दो तीन चीज़ें समझनी है जो बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं, उनको समझ में आ जाएगी। देखिए, आपका 2022-23 का अगर हम कोर्स का स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ चेंज हुआ है। वो क्या चेंज है? तो सबसे पहला चेंज ये है कि पहले लास्ट ईयर जैसे आपके एग्ज़ाम हुए थे दो टर्म में, टर्म वन और टर्म टू, वो वाला सिस्टम इस साल नहीं है। अब आपका टर्म वन टर्म टू का कोई एग्ज़ाम नहीं होगा। आपके जो फाइनल जैसे लास्ट ईयर तक एग्ज़ाम होते थे, ठीक है, आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो एनुअल होंगे, यानी कि आपका जो फाइनल पेपर होगा वो एनुअल होगा, जो कि आपके लास्ट में मार्च अप्रैल में जो टाइमिंग होती है आपकी, उसी टाइमिंग तक होगा। और 80 नंबर का आपका पेपर होगा, 3 घंटे का आपको टाइम मिलेगा और ओनली थ्योरी पेपर होगा, ठीक है, वन थ्योरी पेपर सॉरी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, बिल्कुल दिमाग में बिठा लो कि एक ही आपका पेपर होने वाला है। एनुअल पेपर आपका जो मेन पेपर है वो आपका फाइनल पेपर होगा। उससे पहले आपके यूनिट टेस्ट वगैरह जो भी स्कूल में चलते हैं वो सारी चीज़ें चलती रहेंगी, प्री बोर्ड वगैरह जो भी है। लेकिन आपका ये टर्म वन टर्म टू वाला सिस्टम इस साल से ख़त्म हो चुका है, इस चीज़ को ध्यान रखें। देखिए, और CBSE ने एक नया कारनामा किया था लास्ट ईयर। क्या किया था उन्होंने? Syllabus तो कुछ भी चेंज नहीं किया था, बस chapter के नाम चेंज कर दिए थे। अगर आप syllabus को देखोगे लास्ट ईयर के तो आपको chapter के नाम चेंज मिलेंगे, बाकी अंदर एक वर्ड भी चेंज नहीं हुआ था, chapter के अंदर सेम था। लेकिन इस बार वापस से जो इन्होंने syllabus डाला है उसमें वापस से जो एनसीईआरटी वाले पुराने नाम थे वही डाल दिए हैं, ब्रिक्स बीड्स एंड बोन्स, ये आप देख पा रहे हो, ठीक है, यानी कि ईंटें मनके और अस्थियाँ, इस तरीके से ये आपका हिंदी में हो जाएगा। तो देखो सेम नाम हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है, और ना आपका एक वर्ड चेंज हुआ है। तो आपके पास जो भी एनसीईआरटी की किताब है, ठीक है, चाहे अभी की हो या एक साल पुरानी हो, दो साल पुरानी हो, चार साल पुरानी हो, कोई दिक्कत नहीं, सेम है, आप उसको पढ़ सकते हैं अपनी एनसीईआरटी को। और यहाँ पे एक चीज़ देखिए कि आपकी जो पहली बुक है इसमें टोटल चार chapter हैं और चारों chapter आपके syllabus में दे रखे हैं, यानी आपके चारों chapter आएंगे और पहली बुक जो है आपकी 25 नंबर की आएगी, ठीक है, चारों chapter आपके आने वाले हैं, 25 नंबर की आपकी टोटल पहली बुक है। अब बात कर लेते हैं BOOK 2 की। यहाँ पे आपको एक चेंज मिलेगा। अगर आप देखोगे आपकी BOOK 2 में तो टोटल जो chapter है वो है 5, लेकिन आपके syllabus में जो दे रखे हैं वो है 4, यानी कि एक chapter जो है वो यहाँ से delete है। पांचवा chapter आपका आ रहा है, ठीक है, जो कि आपका यात्रियों के नज़रिए से है। छठा चैप्टर आपका भक्ति सूफी जो परंपराएं हैं वो आ रहा है। फिर विजयनगर साम्राज्य वाला आपका सातवां चैप्टर भी आ रहा है। और आठवां चैप्टर आपका देखिए ये किसान जमींदार और जो नगर वगैरह था, ये वाला चैप्टर भी आपका आने वाला है, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है। लेकिन जो यहाँ पे चैप्टर नाइन था वो आपका क्या कर दिया इन्होंने, मुगल वाला जो इतिवृत्त वाला चैप्टर था वो डिलीट हो गया है, ठीक है। यानी कि आपकी पांच तो सेकंड बुक में चैप्टर है, लेकिन उसमें से एक डिलीट हो गया है, तो टोटल आपकी आने वाले हैं चार चैप्टर। और ये बुक भी आपकी कितने नंबर की आएगी, पच्चीस नंबर की। पहली बुक भी पच्चीस, दूसरी भी पच्चीस और तीसरी बुक भी आपकी पच्चीस नंबर की आएगी। बुक थ्री को देखो, ये भी आपकी पच्चीस नंबर की आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी BOOK 1 पच्चीस की, बुक टू पच्चीस की और बुक थ्री जो है वो भी पच्चीस की। टोटल कितना हो गया यहाँ पे, सेवेंटी फाइव मार्क्स हो गए हैं। आगे जो आपका पाँच नंबर का है वो आ जाएगा मैप। तो इस तरीके से आपका पेपर जो है वो टोटल अस्सी नंबर का हो जाएगा। तो तीसरी बुक में देखें तो हमारे टोटल कितने चैप्टर हैं, छः चैप्टर हैं, ठीक है। लेकिन इसमें से आ कितने रहे, तो यहाँ से भी आपके दो चैप्टर इन्होंने डिलीट कर दिए हैं, छः में से दो चैप्टर हटा दिए हैं, तो यानी कि चार चैप्टर आ रहे हैं। कौन कौन सा आ रहा है, चैप्टर दसवां आ रहा है, ग्यारहवां आ रहा है, तेरहवां और पंद्रहवां आ रहा है। यानी कि चैप्टर नंबर बारह और चैप्टर नंबर जो चौदह है आपका ये डिलीट कर दिया है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर बारह और चौदह आपको नहीं पढ़ना है, इसके अलावा आप दस, ग्यारह, तेरह, पंद्रह ये पढ़ेंगे। अब एक बार आप ध्यान से समझ लो जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। BOOK 1 में आपके टोटल चार चैप्टर आ रहे हैं, बुक टू में आपके टोटल चार चैप्टर आ रहे हैं और बुक थ्री से आपके टोटल चार चैप्टर आ रहे हैं, ठीक है। BOOK 1 आपकी टोटल पच्चीस नंबर की आ रही है, बुक टू आपकी पच्चीस की आ रही है और बुक थ्री जो आपकी है वो भी पच्चीस नंबर की आ रही है। आपके डिलीटेड कितने हैं, तो बुक टू में से एक चैप्टर डिलीट है जो मैंने अभी आपको बताया था, और बुक थ्री में से जो थर्ड बुक है उसमें से दो चैप्टर डिलीट है, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं मैप की। तो मैप की मैंने वीडियोस भी बनाई हुई है, आप उसे भी देखें जरूर, वहीं से क्वेश्चन आते हैं। तो मैप जो आपका केवल पाँच नंबर का आएगा, तो इस तरीके से पच्चीस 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 करके पिचहत्तर हो जाएगा और पाँच नंबर और जोड़ देंगे तो अस्सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। टोटल आपका अस्सी नंबर का ही पेपर आएगा। और बीस नंबर का आपका क्या होता है, प्रोजेक्ट वर्क होता है, जो कि आपके स्कूल की तरफ से जो भी करवाते हो वो करवाया जाएगा। तो इस तरीके से अस्सी प्लस बीस करके आपका हंड्रेड मार्क्स का हो जाएगा। तो ये आपका लेटेस्ट पैटर्न है, न्यू पैटर्न है। अब यहाँ पे चेंज क्या है, आपको चेंज ये देखना है कि यहाँ पे टर्म वन टर्म टू वाला सिस्टम नहीं होगा, आपका साल में एक बार पेपर होगा जो कि एनुअल आपका एग्जाम होगा, वही आपका फाइनल एग्जाम होगा लास्ट में मार्च अप्रैल में। और कुछ चैप्टर डिलीट है, ठीक है, लेकिन सिलेबस में कोई भी चेंजेस नहीं है। आपका केवल एक सब्जेक्ट के सिलेबस में कुछ नई चीज़ें जुड़ी है जो कि है पोल साइंस में। अगर आपके पास ये सब्जेक्ट है पॉलिटिकल साइंस, तो इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस है जो कि नए टॉपिक है, जो कि आपको एनसीईआरटी की किताब में नहीं मिलेंगे। CBSE ने जो पीडीएफ प्रोवाइड कराई थी कुछ टॉपिक उसके अंदर आपको मिल जाएंगे, बस उसके अंदर आपको एडिशनल ज़रूरत पड़ेगी। उसके अलावा चाहे आप हिस्ट्री पढ़ो, ज्योग्राफी पढ़ो, सोशियोलॉजी पढ़ो या एक्स वाई जेड कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो, सारा मतलब वही आपका लास्ट वाला सिलेबस ही है जो आपकी बुक के अंदर है। बस कुछ चैप्टर कम ज़्यादा कर दिए गए हैं, कुछ डिलीट कर दिए गए हैं, ठीक है। और बात करते हैं सिलेबस, तो लगभग हमने कंप्लीट करवा रखा है, केवल आपका चैप्टर नंबर एट नहीं करवाया था लास्ट ईयर, वो चैप्टर एट मैं आपको करा दूंगा। तो इस तरीके से आपके पूरे चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे। प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पे जाओ, और हिंदी में जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है, ध्यान दें एक बार, जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है हिंदी में आपको यूट्यूब पर ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी। बहुत डीप समझाया हुआ है मैंने, एक एक चैप्टर आप ये लगा लो कि चार चार पार्ट में है और चालीस चालीस मिनट तक की वीडियो है एक पार्ट में, तो इतना डीप समझाया है, बिल्कुल एक एक बिल्कुल लाइन टू लाइन समझा रखा है और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग समझाया हुआ है। अगर आपने वीडियो को ढंग से देख लिया, सही से देख लिया एक से दो बार, तो आपके हिस्ट्री में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे और आपको हिस्ट्री में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, जो आपका चैप्टर एट रह रहा है वो मैं आपका इसी वीक में करवाने का प्रयास करूंगा ताकि आपका खत्म हो जाए। इस बाकी आपका सारा सिलेबस कंप्लीट है और बार बार हम उसी चीज़ को नहीं कराएंगे क्योंकि लास्ट ईयर भी वही कराया था, सेम चीज़ है। अगर इस साल भी बनाते तो केवल टाइम वेस्ट होगा, तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आप वीडियो को देखो उन्हीं को और ध्यान से समझो। और इस बार का जो आपका सैंपल पेपर आ जाएंगे, जब CBSE की तरफ से अभी नहीं डाले गए हैं, लेकिन आपके एनुअल के आधार पे नए सैंपल पेपर जो आएंगे तो उसके आधार पे हम आपके लिए सैंपल पेपर न्यू बनाएंगे। ठीक है, न्यू सैंपल पेपर में आपको क्या फ़ायदा होगा, जो लास्ट ईयर के जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो सारे क्वेश्चन मैं उसमें कवर कर दूंगा, तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। और पेपर के टाइम पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और लाइव क्लास वगैरह करा देंगे। तो जब तक आप सिलेबस को देखो, कोई दिक्कत आती है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, टाइम निकाल के आपको वहाँ पर रिप्लाई करने का प्रयास किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को, जय हिंद जय भारत। कुछ पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं।